अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। तो जी आप लोग कैसे, उम्मीद है कि अच्छे होंगे। और बाहर का जो मौसम है वो बहुत ही लाजवाब है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं काफ़ी शानदार, काफ़ी अच्छी धूप निकली हुई है। और आज है 26 January, आज के दिन संविधान लागू हुआ था और बहुत अच्छा दिन है। हम सभी जितने भी इंडिया के लोग हैं, हम सभी के लिए बहुत अच्छा है। बाकी मुबारकबाद और सभी सारी कंट्रीज़ को, सबको बोलूँगी मैं, बहुत अच्छा है। और आज तो ठंड का भी जो दिन है ना, वो भी नहीं पता चल रहा है गाइस। बहुत अच्छी धूप निकली है कि आज ठंडी हवा का कोई असर ही नहीं है और ठंडी हवा चल भी नहीं रही है। और मैं जो खाने की डिशेस बनाती हूँ बनाती तो हूँ, पर गाइस मैं चाहती हूँ आप लोग मुझे और भी सारी नई नई डिशेस कुछ ना कुछ बताइए जिसे मैं ट्राई करूँ और फिर बताऊँ कैसी है, क्योंकि मैं और भी सारी चीज़ें सीखना चाहती हूँ, कैसे करें, कैसे बनाएं और नई चीज़ों को कैसे करें। अभी तक मैंने दाल की कोई सब्ज़ी तो नहीं बनाई है, बट हाँ मैंने सुना है दाल की भी सब्ज़ी बनती है, तो वो भी मुझे नहीं आती है कैसे बनती है। और उसके अलावा भी बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे नहीं पता है कैसे बनती है। सो गाइस आप लोग मुझे नया नया आइडिया ज़रूर लिख के दिया करें। और एक बात ये भी है कि आज है 26 जैन और आज है फ्राइडे भी, तो दोनों की खुशी हो रही है, दोनों बहुत अच्छा लग रहा है कि आज दोनों चीज़ें हैं। आप लोग ने क्या-क्या तैयारी की 26 January की, कहाँ कहाँ गए, प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर मेंशन करिएगा।
तो गाइस दिन की शुरुआत करते हैं कुछ अच्छा खाने से। तो आज दिन में बनाया है ये चिकन करी जो कि बहुत टेस्टी है।
सो गाइस आज कुछ स्पेशल है भी यहाँ पर दिल्ली में, तो क्या है वो मैं आप लोग को बताऊँ, चलिए <laughs> ठीक है मैं बता ही देती हूँ। तो आज ये स्पेशल है कि फ्रांस के president आए हैं दिल्ली में, तो आज वो आएंगे और यहाँ पे विज़िट करेंगे, जहाँ भी घूमना होगा घूमेंगे। तो बहुत अच्छा लग रहा है कि हाँ हमारा जो दिल्ली है यहाँ सब बाहर बाहर से आते हैं, तो आज बहुत डबल टिबल स्पेशल दिन हो गया और काफ़ी अच्छा लग रहा है।
तो गाइज़ वो ये हैं जो कि मैं आपको पिक्चर इनकी दिखा रही हूँ। फिर गाइस अब हो गई थी शाम और शाम में कुछ गर्मा गर्म खाने का मन करता है तो चीज़ सैंडविच बनाई थी, तो बहुत अच्छी लगी, बहुत टेस्टी लगी। फिर गाइस उसके बाद हम लोग ने अमरूद आजकल बहुत टेस्टी हैं, तो मैंने ब्लैक सॉल्ट में थोड़ा सा रेड चिली पाउडर मिलाया है खाने के लिए। उसके बाद फिर गाइस हमने देखा कि चलो चलते हैं मॉल वगैरह, कुछ घूमने चलते हैं। तो आज मैं मॉल आई हूँ और आप लोगों को भी साथ ही दिखाऊंगी। जो भी चीज़ें मैं वहाँ पर देखूँगी, मुझे जैसी भी लगेगी वो मैं आप लोगों को भी दिखाऊंगी। और जो मेरा आज का ड्रेस है वो बहुत ही अच्छा है, काफ़ी प्यारा है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है।
तो गाइज़ ये जो मैंने ड्रेस पहन रखा है, ये है लॉन्ग श्रग और इसके अंदर स्वेटर और बहुत प्यारा सा लुक आया है। आप लोगों को कैसा लगा मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो गाइज़ हम लोग को पहले तो काम था एक जगह तो हम लोग वहाँ के लिए गए थे। फिर वहाँ से लौट के हम फाइनली मॉल में पहुँच ही गए थे और मॉल की शुरुआत यहाँ के कैसे भी हैं, झूलों से शुरू करते हैं, खेल खिलौने से शुरू करते हैं। सो बहुत प्यारा लगता है, बाहर की तरफ़ रहता है और अंदर के साइड में ये कपड़ों का सारा लगा हुआ था। और बाकी सारे शोरूम जो पड़ते हैं वो सारे पड़ना स्टार्ट हो गए थे अब यहाँ पर। और काफ़ी रौनक लगती है। यहाँ की जो थीम है वो इस तरीके से बनी हुई है, जो कि सामने से ना बहुत प्यारी लग रही थी, बहुत ज़्यादा और ऊपर का जो व्यू था वो इस तरीके से था। फिर गाइज़ ये जो बाइक है हमने देखी, हमको बहुत ज़्यादा पसंद आई, बहुत ज़्यादा। मेरे ख़्याल से शायद रणबीर कपूर एनिमल मूवी में लिया था, बाकी हमको नहीं पता, अच्छे से ध्यान नहीं है, हो सकता है। और अब हम जा रहे थे ऊपर के साइड में। फिर गाइज़ ऊपर की फ्लोर पे भी यही सारे खूब शोरूम बने हुए थे। तो यहाँ पर कपड़ों की कमी नहीं होती है मॉल में, ज़्यादातर कहीं भी जाएँ वहाँ पर आप लोग ने देखा होगा। फिर हम एक अरोमा शॉप पे पहुँचे जहाँ पर हमने इतने सारे अरोमा देखे और बहुत ही अच्छे लग रहे थे। और अरोमा की जो स्मेल थी वो भी अच्छी अच्छी थी यहाँ पर। और आपसे एक देख सकते हैं यहाँ पर कई डिज़ाइन में यहाँ पर अरोमा है, कैंडल स्टैंड भी है, एक से एक चीज़। और ये देख सकते हैं हैंड वॉश करने के लिए इधर रखा हुआ था और बाकी अरोमा जो था डिज़ाइन बड़ा बड़ा वो उधर के साइड में था। फिर गाइज़ हम अंदर कुर्ती और कपड़े के कलेक्शन के पास पहुँचे, हमने कहा चलो देखते हैं क्या क्या आए हैं। तो यहाँ पर ये सारे थे। फिर हमने ये देखा ड्राई जिसमें खाना बनता है वो ये होता है, साथ ही इसके बगल अवन रखा हुआ था। और प्रेस्टीज का ये था, ये क्या है मुझे नहीं पता, ये आप लोग कमेंट करके बताइएगा मेरे कमेंट बॉक्स में। और गाइज़ आगे का व्लॉग देखने से पहले जिन लोगों ने अभी तक कि मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें और अच्छे अच्छे से कमेंट्स करें और मेरे व्लॉग में बने रहें। तो गाइज़ ठंड ख़त्म होने का सीज़न है और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर जितने भी सारे विंटर्स के कपड़े हैं जस्ट फिफ्टी परसेंट ऑफ था सारा का सारा।
तो इसमें भी buy one get one free का भी दिया गया था। इसमें भी काफ़ी अच्छे अच्छे थे, जो आप सिक्सटीन हंड्रेड का ख़रीदोगे तो उसमें सिक्सटी सिक्सटीन हंड्रेड का दो मिलेगा आप लोग को। तो काफ़ी अच्छा ऑफ़र है और ये one thousand eight hundred ninety nine का था। फिर गाइज़ हम आगे के साइड बढ़ें और यहाँ पर हमने बहुत सारी शर्ट्स का देखा जहाँ जो कि इस पर भी buy one get one free था और ये सारे समर के कलेक्शन थे और आप देख सकते हैं चेक्स में शर्ट के कलेक्शन एक से एक चेक में शर्ट थी और फिर खाने पे भी गाइज़ यहाँ पर मैंने देखा buy one get one free. तो ये तो आज का पूरा बाय वन गेट वन ही था, बट मेरे टॉयज़ पे नहीं था और टॉयज़ तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद आया। और भी आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे कितने प्यारे प्यारे टेडी बियर सारे के सारे बैठे हैं और एक से एक कार्टून टेडी बियर है और ये आप लोग पहचानते ही होंगे। और अब हम इसके साथ ही आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और कौन-कौन से खिलौने हैं यहाँ पर। तो बहुत सारे थे और बॉयज़ को ये सब चीज़ें ज़्यादा पसंद होती है। फिर गाइज़ मैं यहीं पर और सारे देख रही थी, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है टेडी वगैरह। आप में से कितने लोगों को पसंद है बताइएगा ज़रूर गाइज़, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। फिर हम आगे गए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डेली यूज़ के सामान रखे हुए थे, बॉडी वॉश, शैम्पू वगैरह और ये सारे कलर थे बालों में लगाने के लिए। तो इस पे भी किसी किसी चीज़ पे कुछ परसेंट ऑफ़र चल रहा था। फिर गाइस साथ ही ये यहाँ पर खाने के जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं वो थे और मुझे ये लेदर की जैकेट बहुत प्यारी लगी थी, बट मेरे पास इतना भी पैसा नहीं था कि मैं जैकेट ले सकूँ। और ये सारे बैग आप देख सकते हैं फिफ्टी सिक्सटी परसेंट ऑफ चल रहे थे।
तो गाइस तो मैं आज आप लोग को बहुत ही इजी चीज़ें के बारे में कुछ टिप्स देना चाहूँगी। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कि मैं अभी मैं सूप की तैयारी कर रही हूँ और मैंने इसमें देखा होगा, आप दिख रहा होगा आप लोग को अच्छे से, बहुत सारी वेजीज पड़ी है इसमें। इसको चॉप किया तो जैसे चॉप करने का काम मैं कह रही थी और चिकन भी मतलब चाहिए था तो इसमें चिकन भी है और वेजीज भी चॉप है, तो एक से दो काम करने का बहुत आसान। और ये इधर देख रहे हैं, इधर भी वेजीज है और चिकन है। तो आप दूसरा देखे हैं, उसका मैं बना रही हूँ कबाब चिकन का और बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। लगभग दोनों में ज़्यादातर चीज़ें बहुत एक साथ पड़ती हैं, बस ज़रा सा खाली आगे पीछे थोड़ा बहुत काम रहता है, बाकी आप लोग ऐसे अपना काम बहुत ही आसान कर सकते हैं कि अगर टाइम बचाना चाहते हैं तो ये भी एक बहुत आसान तरीका है। तो कभी भी आप लोग तैयारी करिए तो एक काम से दो काम की आराम से हो सकती है। जैसे कि स्नैक्स में आप सूप ले रहे हो और खाने में आप डिनर के साथ ले रहे हो कोई भी हैवी चीज़, तो ऐसे दो चीज़ का काम हमेशा करें एक साथ, हमेशा दो चीज़ों का। सो गाइस मेरा सूप हो रहा है रेडी और साथ ही मेरे कबाब।